अब ऐसे ही चलाऊंगा मैं। जा रहे थे जीरकपुर, हो गया Tyre puncture.
जिंदगी में कभी नहीं जाऊंगा ड्यूटी पे टाइम से।
हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? I hope सब बढ़िया होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और अभी आपको लास्ट ब्लॉग से आ, गाड़ी चेंज दिखती होगी, क्योंकि आप लोगों ने लास्ट ब्लॉग में देखा था कि मेरी गाड़ी महबूब भाई चला रहे थे और महबूब भाई का एक्सीडेंट हो गया था। तो मेरी गाड़ी तो अभी एजेंसी पे है और आज मैं एजेंसी पे ही जा रहा हूँ। महबूब भाई अभी तो ठीक है, ज़्यादा चोट तो नहीं आई है। एक फिंगर जो मैंने बताई थी ना लास्ट ब्लॉग में, एक फिंगर में आठ टाँके लगे हैं और तीन जगह से क्रैक है थंब में। तो आज शायद ऑपरेशन होगा उनका। अभी मेरे को शायद दिल्ली, शायद अगर टाइम मिला मेरे को तो मैं हॉस्पिटल ज़रूर जाऊंगा। अभी जा रहा हूँ मैं जीरकपुर। जीरकपुर यहाँ से है अराउंड तीस चालीस किलोमीटर। तो जीरकपुर एजेंसी पे मेरी गाड़ी गई हुई है, तो मैं सारे पेपर लेके जा रहा हूँ वहाँ पे। और फिर क्लेम पे डालनी है ना पूरी, तो उसको करके उसके बाद में थोड़ा सा काम है वो करना है। बाकी मैंने फ़ोन करके तो एक दो बार पूछ लिया है, जैसा भी कुछ होगा तो बता देंगे मेरे को, नीड होगी तो मैं आ जाऊँगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर काम वाम साइड में जाए, पर अभी कह रहे हैं ठीक है तो फिर मैं कर लेता हूँ इतना काम। बाइक तो अभी अराउंड एक महीने तो मिल नहीं सकती है, क्योंकि काफ़ी डैमेज है और उसके पार्ट्स वगैरह आएंगे और क्लेम पे जाएगी तो वो बैंक वाले भी इशू करते हैं थोड़ा सा, तीन पाँच करते ही हैं, कहीं से कहीं ना कहीं से करते ही हैं तीन पाँच। ये पूरा एक महीना लग जाएगा आने आने में। तब तक मैं इससे ही ब्लॉग बनाऊंगा और इसी को अभी अपने पास रखूँगा थोड़ा टाइम। ये महबूब भाई की है क्योंकि उनके हाथ में तो अब लग गई चोट और अब वो चला नहीं सकते, तो फिर मैं उनकी ही चलाऊँगा। वो तो एक गलती थी कि ये, ये टर्न है और उस बहुत अच्छा टर्न था, मतलब पूरा यू टर्न ही था, और ये चला रहे थे उस थर्ड लाइन पे जो डिवाइडर से डिवाइडर के पास में चलती है, तो इतनी कवर हो नहीं पाई उनसे। पर वो तो एक मिस्टेक थी, उनकी खुद की गलती थी और वो खुद एग्री थे उससे, मान रहे थे सब कुछ। से एक्सीडेंट में हिम्मत हार गए। भाई जिसकी होनी होती है, चार पहिए में क्यों ना हो, ट्रक पे क्यों ना हो, प्लेन में क्यों ना हो, हो ही जाता है उसका। तो आज मेरे को जाना पड़ेगा एयरपोर्ट रोड वाले से, क्योंकि यहाँ से ऊपर से तो जा नहीं सकते। ऊपर से जाऊँगा तो लाइटों में मेरे दो तीन घंटे ख़राब हो जाएंगे। तो मैं अभी नीचे एयरपोर्ट रोड से जाऊँगा, इसमें लाइटें बहुत कम है, अराउंड एक दो किलोमीटर के बाद ही है, पर है तो नीचे वाला बेस्ट है।
और ये पकड़ लिया चालान के लिए स्विगी वाले को। भाई मेरा हेलमेट हाथ में रख के जा रहा था, हल्के हाथ से केक काटा है उसका। और अभी इसमें पेट्रोल भी पड़ाना है तो मैं थोड़ा सा पेट्रोल भी पड़ा लेता हूँ। ये लो। अरे रुक जा यार। हो हो, लेडीज पेट्रोल डाल रही है यहाँ पे। एक दो तीन गिन लिया, तीनों को गिन लिया। ये ट्यूब वाला है, ट्यूबलेस है? ये ट्यूब वाला है,
ये तो हम नहीं लगा पाएंगे भैया, डिस्क वाला है ना। हवा डाल दो इसमें, हवा डाल दो। ट्यूब वाला है,
डाल दो फिर, हवाई डाल दो। लो भाई ये हो गया बड़ा पंगा। इधर आगे कहीं है रोड पे है?
देख लो आगे
कहाँ से निकल रहे हैं बहुत तेज। इधर पता है आपको कहीं पे है आगे?
आगे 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 होगा ना। ब्रेक वाला है ना, डिस्क ब्रेक वाला हम कभी नहीं लगाए, खोले नहीं है टायर।
ई वाला है।
हाँ ट्यूब वाला और डिस्क है ना।
तीन हवा निकल गया,
जीरकपुर तक पहुंच जाएगी?
अभी हवा निकल गया इसका। मोटा पंचर है लग रहा है, वो पट गया है।
ज़्यादा ही पंचर है ये तो।
लग रहा है सही में सर जी, तगड़ा पंचर है, अभी हवा भरा है, निकल गया।
लो गाइस हो गया पंगा। जा रहे थे जीरकपुर, हो गया tyre puncture. Finally guys puncture की दुकान तो मिल गई है, पर मेरे को ये समझ नहीं आ रहा ये हुआ कहाँ था। पूरा पंचर है यार ये। हू अब इसमें जाएगा एक डेढ़ घंटा। खैर मैं पंचर पहले पड़वा लूँ, फिर मिलता हूँ आपको। तो फाइनली गाइस पंचर जुड़ चुका है और पंचर जुड़ने में अराउंड एक डेढ़ घंटा लग गया, क्योंकि मैं लंच टाइम पे पहुंचा था। बहुत मुश्किलों से तो मिला था। एक तो दस बारह दुकानें पूछी थी, सब पे ट्यूबलेस ट्यूबलेस वाले पंचर थे। एक मिली थी बहुत मुश्किल से, उसमें भी लंच टाइम हो गया, बंदे खाना खोल ही रहे थे टिफ़िन से, तो मैंने बोला पहले खा लो, कोई दिक्कत नहीं है, इतनी कोई इमरजेंसी नहीं आई है। तो जुड़ गया है। अराउंड बज गए हैं अभी दो, और मेरे को अभी आधा घंटा और लगेगा एजेंसी पहुंचने में। और ये क्या कितने खूबसूरत खूबसूरत ट्रैक्टर लगा के रखे हैं भाई, शॉप लग रही है। रेहान भाई के पास भी फ़ोन किया था, वो थोड़ा सा काम बता रहे थे करने को, तो वो भी कैंसिल है, अब नहीं करूँगा मैं क्योंकि लेट हो गया। आ, और अभी मेरे को एजेंसी पे जाना है, एजेंसी पे जाके सारे डॉक्यूमेंट्स जमा करके सारी सिचुएशन बता के उसके बाद देखते हैं वहाँ से फाइनल करके। फिर आज हेयर कट भी कराना है जाके, वो भी ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है अभी तो, क्योंकि बहुत ज़्यादा बड़े बाल हो गए, बाबा हो गया बाबा, ए बाबा। कि आज गर्मी बहुत ज़्यादा है भाई, मैं सच्ची बताऊं, पंचर पड़वाने गया था तो मैं गाड़ी छोड़ के चला गया था। मैंने पहले शॉप देखी जाके कहीं पे कि जहाँ सिकंजी वगैरह मिल जाए, कोल्ड ड्रिंक सिकंजी कुछ भी मिले, तो एक सिकंजी वाला ठेला मिल गया था, तो मैं एक सिकंजी पी के आया आराम से, वहीं पे छाँव में बैठा थोड़ी देर। पर गर्मी बहुत तेज़ पड़ रही है, ख़तरनाक वाली गर्मी जिसे बोलते हैं। एक बार जब गया था लखनऊ, शायद अराउंड, हाँ लखनऊ गया था, तब मिले थे मेरे को स्कूल के बच्चे, आज फिर मिल गए हैं। यार इन लोगों को समझ में कब आएगा। देखो ये जा रहा है दीवाना, पूरी छाती पे पैंट बांध के और दीवानों की तरह जा रहा है। ये देखो लाइट नहीं है फिर भी बच्चे दो बैठे हैं स्कूल के, लेके आ रही है। थोड़ी सा थोड़ा तो सेंस हो अपने बच्चों के लिए, अपने लिए ना हो अपने बच्चों के लिए तो, कि हाँ भाई बच्चे बैठे हैं उनको सेफली ले जाऊँ मैं। और अभी सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या है, मैंने डॉक्यूमेंट्स की किसी की भी फ़ोटो कॉपी नहीं कराई है, अभी फ़ोटो कॉपी भी करानी है। ऑफ रोड मिल गया, क्या बात है, खुशी हो जाती है यार इस गाड़ी पे तो ऑफ रोड मिलते ही। ओ हो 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 ओ हो ओ हो हो हो, क्या बात है, क्या बात है। और फाउंडेशन तो ऐसे ही लग रहा है मेरे फेस पे, थोड़ा सा स्मार्ट हूँ, थोड़ा और हो जाऊँगा। आ हा हा, लो लग गया फाउंडेशन भर के, आंखों में भी पड़ गया थोड़ा सा, लगाने वाले अच्छे नहीं थे। तो फाइनली गाइस सारे पेपर सारे डॉक्यूमेंट्स जमा हो गए और सब कुछ ईजिली हो गया, कोई दिक्कत नहीं हुई। पहले हॉस्पिटल जाऊंगा, महबूब भाई को देख के आऊँगा, उसके बाद फिर सैलून जाऊंगा हेयर कट कराने के लिए। Welcome to Chandigarh, the city beautiful, wow very nice. पर एक ख़ास बात तो है, chandigarh में आने के बाद ना फीलिंग चेंज हो जाती है पूरी, एकदम अच्छी वाली वाइब आती है। देखो आते ही पेड़ शुरू हो गए, ठंडी ठंडी हवा स्टार्ट आना शुरू हो गई, और फाउंडेशन भी अब नहीं लगेगा मेरे फेस पे। बट ऐसा लग रहा है मेरे को कि आज बारिश होगी, गर्मी आज भयंकर वाली पड़ रही है और सामने का व्यू थोड़ा चेंज हो रहा है। और एक दिक्कत और हो गई है मेरे साथ में, अब अगर वाइजर क्लोज कर रहा हूँ ना तो अंदर गर्मी से ना भयंकर वाली वो हो रही है, समझ रहे हो, जो भी होती हो, बिला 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 बिला। और हेलमेट का वाइजर अगर नहीं लगा रहा हूँ तो आंखों में ऐसी डस्ट जा रही है ना, और ऐसी हवा लग रही है, बता नहीं सकता मैं। अब मेरे को प्रॉब्लम सी हो रही है आंखों में थोड़ी थोड़ी सी, वैसे मैंने कभी दिन में चलाई नहीं है, ऑफिस जाता हूँ पूरा दिन तो गायब रहता हूँ, शाम में चलाता हूँ तो इतनी कोई ट्रैफिक रहता नहीं है जो डस्ट वगैरह उड़े ये वो ऐसा वैसा। और मैक्सिमम आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम आना जाना ही होता है। हॉस्पिटल पहुंच चुका हूँ मैं और यहाँ से एक टर्न है। अभी महबूब भाई के हालचाल देखते हैं क्या है क्या सीन नहीं है, कब होगा ऑपरेशन, और उसके बाद फिर मैं सैलून जाऊंगा। आहा, ये आ गए हम hospital, G M S H sixteen hospital. अभी हॉस्पिटल से निकल आया हूँ मैं और अभी जा रहा हूँ मैं सैलून में हेयर कट कराने। और महबूब भाई अभी ठीक हैं, डॉक्टर ने शेड्यूल थोड़ा सा चेंज कर दिया है, अभी टाइमिंग दी है परसों की कि आपका परसों करेंगे ऑपरेशन। तो अभी तो आराम कर रहे हैं। मैंने बोला तुम आराम करो, मैं थोड़े से अपने हेयर कट करा के आता हूँ।
हेलो गाइस,
हेलो गाइस,
कैसे हो आप लोग? सब बढ़िया। अभी मलाइका
ऐसा ही हूँ मैं गाइस, थोड़ा मैं बंदा ढीला सा।
अभी मलाइका शेरावत जैसा डांस करके दिखाएगा।
हेयर कट भी हो गया है और अभी मैं निकल रहा हूँ फैक्ट्री की साइड में, क्योंकि वहाँ भी एक दो लड़के हैं शायद, उनसे मिल के आना है। तो अभी ऐसा है ना, मैंने कारखाने जाना कैंसिल कर दिया। आ, मैंने फ़ोन कर दिया था वहाँ पे, तो फ़ोन से हो गया, थोड़ा सा ही काम था, फिर मैंने वहाँ से कैंसिल कर दिया। अब मैं सीधा घर जा रहा हूँ, क्योंकि घर पे मेरे को आ, अगर लाइट आई होगी, क्योंकि सुबह मैं निकला था जब तो लाइट नहीं थी, तो मैं ऐसे ही दिमाग ख़राब था, ऐसे ही निकल गया। अगर लाइट आ गई होगी या होगी तो मैंने कपड़े धोने हैं, अब ऐसे ही चलाऊँगा मैं। साला दिमाग का अंधा। सुबह के निकले, शाम को पहुँचे। घर पे काम बहुत है, झाड़ू लगानी है, पोछा लगाना है, बर्तन साफ करने हैं, कपड़े धोने हैं। और अब मैं अकेला हूँ ना, रेहान भाई चले गए घर, और सब कुछ करना पड़ेगा मेरे को अकेले।
तो गाइस रूम पे आते ही मैंने इसका डाटा ट्रांसफ़र पे लगा दिया है लैपटॉप में, जब तक ट्रांसफ़र होगा तब तक कपड़े जो बिखरे पड़े हैं इनको साफ़ कर लूँगा। जब तक धुलेंगे ये कपड़े तब तक मैं किचन साफ़ कर दूँगा। किचन भी पूरी गंदी है और ये भी थोड़ा सा फर्श थोड़ा सा गंदा लग रहा है, इस पर भी थोड़ा सी झाड़ू पोछा करूँगा। तो गाइस फाइनली कपड़े धुल चुके हैं, रूम भी साफ़ हो चुका है और खाना भी बन चुका है। और अकेले सब कुछ करना ना इम्पॉसिबल वाला सीन। और अभी बारिश हो रही है बाहर, बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है। गाइस एक चीज़ और दिखाता हूँ, मेरे रूम में पानी आ गया है। क्या बात है, ओए होए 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 होए, ये देखो भयंकर गेट से, अरे तेरी ये ज़्यादा आ रहा है इसको। आ वाइपर भी लेके आया, ये तो पंगा हो गया। क्यों इतनी तेज बारिश हो रही है क्या? कितनी तेज हो रही है? ओ बे, ओए होए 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 होए, ये तो कांड हो गया। अब क्या करूं मैं, क्या करूं? इसको डालता हूँ इस पे। गाइस बारिश देख लो, ये बारिश हो रही है भयंकर। ये पानी भर गया है और पानी आ रहा है रूम में बहुत ज़्यादा तेज़। तो मैं भी पानी निकाल दूँ, उसके बाद आता हूँ। ऐसा लग रहा है मेरे को नहा जाना पड़ेगा। अभी गाइस मैं इसका नाला खोल दूँ, उसके बाद मिलता हूँ मैं। अभी ये पानी अंदर आ रहा है बहुत ज़्यादा तेज़। गाइस देखो, इतनी दो मिनट के लिए बस बाहर गया था खोल के और पानी निकालने के लिए, ये पानी भरा हुआ है पूरा, अभी भी भरा हुआ है और पूरा भी गीला हो गया यार। <laughs> भयंकर वाली बारिश हो रही है। देखो ये बंद हो गया था इधर, वो इसके ए सी के और फ्रिज के गत्ते रखे हुए हैं ना, उसकी वजह से इसमें ना हल्के हल्के से वो टूट के गिर गए गल गल के, तो उसकी वजह से बंद हो गया, तो पानी पूरा भर गया था, अंदर आ गया एकदम, और मैं पूरा भीग चुका हूँ। अब चादर ओढ़ के सोने का मन कर रहा है, पानी निकाल दूँ बस जल्दी से और गेट बंद कर दूंगा। अब नहीं निकलने का, ठंड लगने लगती है। बहुत तेज़ बारिश हो रही है, भयंकर वाली बारिश हो रही है आज। दो तीन घंटे से बारिश हो रही है। मैं इग्नोर कर रहा था, खाना बना रहा था। जब मैंने अंदर आया रूम में देखा अंदर पानी आने लग गया था। बाहर जाके देखा इतनी भयंकर बारिश हो रही है, दो मिनट में ये ऐसा हो गया। कर दिया, खाना भी बना दिया, बट बारिश नहीं रुकने में आई है। और चलो आज के लिए बस इतना ही। अभी मैं खाना वाना खाता हूँ और बस सोऊंगा। अब सुबह टाइम से ड्यूटी पे जाना है। टाइम से तो कभी गया ही नहीं मैं ड्यूटी पे, आज तक नहीं गया ज़िंदगी में, कभी नहीं जाऊंगा ड्यूटी पे टाइम से। हाँ चलो बाय बाय।